Hello friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस वीक की weekly forex forecast video में। दोस्तों इस वीक हम फिर से गोल्ड में एक सिंपल टेक्निकल एनालाइज करेंगे, देखेंगे XAUUSD यानी गोल्ड में इस वीक में हमें क्या सेटअप देखने को मिल रहा है, इस वीक हम किस तरीके से एक इजी गोल्ड में एनालाइज कर सकते हैं। अगर आप भी फॉरेक्स में ट्रेड करते हैं, XAUUSD gold में ट्रेड करते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। आपको इस वीडियो से एक नॉलेज और एक आइडिया मिलेगा जो कि इस वीक में एनालाइज करने में आपकी काफी ज्यादा मदद करेगा। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो फ्रेंड्स, चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को हिट करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही एनालिसिस वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे मिलती रहे। तो चलिए फटाफट समझते हैं इस वीक में हमें गोल्ड में क्या सेटअप देखने को मिल रहा है 4 आवर के टाइम फ्रेम में। लेकिन इससे पहले यहाँ पे हम समझ लेते हैं प्रीवियस वीक हमारा गोल्ड में किस टाइप का एनालाइज था, मार्केट ने किस तरीके से ट्रेड किया है। तो दोस्तों देखिए प्रीवियस वीक का ये हमारा एनालाइज था, फटाफट हम समझ लेंगे। यहाँ पे ड्रॉइंग बनी हुई है, हमारा जो एनालाइज था एकदम सिंपल सा एनालाइज था। मैं चार्ट को यहाँ पे थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि हम और अच्छे से यहाँ से समझ पाए। देखिए प्रीवियस वीक यहाँ पे हमने क्या किया, एक था यहाँ पे हमारा ये रेजिस्टेंस एरिया, जब मार्केट इस लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा था, जब मार्केट इस लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा था उस टाइम पे यहाँ पे हमने रेजिस्टेंस मार्क किया। इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे हमने मार्केट स्ट्रक्चर को भी देखा। यहाँ पे हमने देखा मार्केट कंटिन्यू एक हायर हाई बना रहा है, हायर लो बना रहा है, मार्केट ने अगेन एक हायर हाई बनाया। तो जब इस लेवल के आसपास मार्केट ने एक अपना हायर हाई बनाया उस टाइम पे मैंने आपसे क्या बोला था, मार्केट यहाँ पे एक हायर लो बना, कहां तक बना सकता है, इसके लिए ये वाला हमने एक सपोर्ट एरिया मार्क किया। I hope आपने भी इस तरीके से एक सपोर्ट मार्क किया होगा। यहां तक मैंने बोला था रिजेक्शन आ सकता है, यहां तक देखो कंटिन्यू मार्केट ने higher high higher low higher high बनाया, तो प्रोबेबिलिटी है कि इस लेवल के आसपास जैसे ही एक हायर लो बनाए इसके बाद यहां से अपने को बाहर डायरेक्शन में ट्रेड को प्लान करना है, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड अप है, यहां से हमें ट्रेंड के साथ ट्रेड करना है। तो यहां से जैसे मार्केट एक हायर लो बनाता है, हमारे सपोर्ट के आसपास आता है, इसके बाद यहां से हम बार डायरेक्शन में अपनी ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। हायर लो लगाने के बाद मार्केट एक नया हायर हाई बना सकता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से प्रीवियस वीक यहाँ पे हमने सिंपल सा एनालाइज किया था। ये हमने एक रेजिस्टेंस मार्क किया था, ये हमने सपोर्ट मार्क किया था। यहाँ से हमने वेट किया, मार्केट रेजिस्टेंस ले रहा है, फॉल करने देंगे, सपोर्ट के आसपास आने देंगे, फिर यहाँ से हम अपनी ट्रेड को प्लान करेंगे बाय डायरेक्शन। अब यहाँ पे टारगेट के लिए हम किस लेवल के आसपास अपने को टारगेट देना था, कहां तक मार्केट अपना हाई लगा सकता था, इसके लिए भी यहाँ पे हमने एक रेजिस्टेंस मार्क किया था, जैसे कि आप देख सकते हैं ये वाला लेवल काफी शानदार सा लेवल था। जैसा कि मैंने आपसे बोला था हो सकता है मैं भी मार्केट अगर यहां से सपोर्ट लेने के बाद यहां पे 2000 के लेवल तक भी हमें देखने को मिले, लेकिन यहां तक मार्केट आया नहीं। रीजन क्यों नहीं आया वो भी बताता हूं आपको। यहां पे मार्केट के लिए ये एक प्रीवियस रेजिस्टेंस एरिया था, मार्केट ने काफी अच्छे से इस लेवल को रिस्पेक्ट किया था, रेजिस्टेंस लिया था। ध्यान से देखो, इसी लेवल को अगर हम यहाँ पे एक्सटेंड करते हैं तो देखो मार्केट ने इस लेवल को प्रीवियस टाइम देखो रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया, अगेन क्या हुआ, रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लेने के बाद फॉल कर दिया। यानी कि ये वाला जो लेवल है ना मार्केट के लिए काफी शानदार सा लेवल है। मार्केट ने इस लेवल को ब्रेक नहीं किया, जिसके कारण से मार्केट यहाँ से इस लेवल के आसपास अपना हाई नहीं लगा पाया। अभी देखिए मार्केट यहाँ पे अभी भी अप ट्रेंड में है, अभी भी मार्केट यहाँ से अप ट्रेंड में है। मार्केट हायर हाई बना रहा है, हायर लो बना रहा है, higher high, higher low, higher high, higher low के बाद प्रोबेबिलिटी क्या है, अपना एक हायर हाई बनाए। जैसे ही हायर हाई बनाता है तो प्रोबेबिलिटी वेरी हाई की मार्केट 2000 के एरिया के आसपास हमें देखने को मिले, ठीक है। तो इस तरीके का प्रीवियस वीक का हमारा एकदम सिंपल सा एनालाइज था। I hope आपने भी इस तरीके से एनालाइज किया होगा प्रीवियस वीक और काफी अच्छा अपना प्रॉफिट बनाया होगा। चलिए अब हम समझते हैं इस वीक में हमें गोल्ड में क्या सेटअप देखने को मिल रहा है और किस तरीके से यहाँ पे हम एक इजी एनालाइज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको एनालाइज पसंद आता है, वीडियो पसंद आती है तो प्लीज यार वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को हिट करना ना भूलें ताकि आपको इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे मिलती रहे, ठीक है। तो चलिए फटाफट समझते हैं। जैसे कि हमने अभी समझा मार्केट का जो ट्रेंड है वो क्या है, अभी up trend. Market continue higher high बना रहा है, हायर लो बना रहा है, हायर हाई बना रहा है, अगेन एक हायर लो बना रहा है, ठीक है। हायर लो बना सकता है इस लेवल के आसपास, ठीक है, हायर लो बना सकता है इस लेवल के आसपास। इसके बाद कंटिन्यू अपना एक हायर हाई बना सकता है, ठीक है। तो यहां से अभी हमें क्या देखना है, बाइंग का सेटअप ही देखना है। बाय हम किस तरीके से कर सकते हैं, यहाँ पे कुछ और कंफर्मेशन हम ले सकते हैं कि यस फ्रेंड, यहां से हमें देखना है एक सपोर्ट एरिया जिसको मार्केट प्रोबेबिलिटी है कि रिस्पेक्ट करे। ये हमें देखने को मिल रहा है एक सपोर्ट एरिया, ये हम कुछ इस तरीके से मार्क कर लेंगे। ये सपोर्ट हमने क्यों मार्क किया है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मार्केट ने प्रीवियस टाइम इस लेवल को काफी अच्छे से सपोर्ट लिया है, काफी अच्छे से होल्ड किया है। देखिए मार्केट ने ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट के बाद माइनर सा यहाँ पे इस लेवल के आसपास सपोर्ट लिया, फिर मार्केट यहाँ पे गया, अगेन मार्केट इस लेवल के आसपास ही ट्रेड कर रहा है, ठीक है। हो सकता है मैं भी इस सपोर्ट को भी मार्केट यहाँ पे स्लिप कर जाए, हो सकता है। अगर इस सपोर्ट को भी मार्केट यहाँ से स्लिप करता है तो फिर कहां तक सपोर्ट ले सकता है, इसको हम किस तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, ये वाला हमारा लो देखने को मिल रहा है और ये वाला हमें हाई देखने को मिल रहा है। सिंपल हमें क्या करना है, FIB retracement को यहाँ पे लो से पकड़ना है और हाई तक मार कर देना है। जैसे ही हम लो टू हाई फिबोनाची को मार करेंगे दोस्तों, यहाँ पे हमारे सामने काफी सारे लेवल्स निकल के आ जाते हैं। तो यहाँ पे एक लेवल है हमें देखने को मिल रहा है जिसको मार्केट बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट करता है। कौन सा लेवल है, 0.5% का। ये वाला एरिया, ये वाला लेवल हमें कुछ इस तरीके से मार्क कर लेना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब यहाँ से हमें फिबोनाची को रिमूव कर देना है। लेकिन अब यहाँ से मैं आपको दिखाना चाहूंगा, सबसे फर्स्ट तो मार्केट ने यहाँ पे देखिए जो हमने फर्स्ट वाला सपोर्ट मार्क किया है इसके मिडिल एरिया पे हमारा आ रहा है 0.382% का फिबोनाची का लेवल। तो प्रोबेबिलिटी क्या है कि मार्केट इस लेवल के आसपास आए और सपोर्ट ले और फिर यहीं से मार्केट बाय में जाए। सेकंड, अगर मार्केट इस लेवल को भी यहाँ पे ब्रेक करता है तो फिर प्रोबेबिलिटी वेरी हाई 0.5% एंड 0.618% के लेवल को मार्केट यहाँ से सपोर्ट ले और फिर यहाँ से मार्केट हमें बाय में देखने को मिले। तो यहाँ से हमें दो सपोर्ट देखने को मिल रहे हैं जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल्स, ठीक है। फर्स्ट सपोर्ट बहुत अच्छा है, हो सकता है फर्स्ट सपोर्ट से ही मार्केट यहाँ से हमें बाइंग में देखने को मिले। अगर फर्स्ट सपोर्ट को भी ब्रेक करता है तो सेकंड वाला जो सपोर्ट है वेरी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि प्रीवियस टाइम मार्केट ने इस लेवल को बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट किया है, काफी शानदार तरीके से रिस्पेक्ट किया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत शानदार तरीके से मल्टीपल टाइम मार्केट ने इस लेवल को रिस्पेक्ट किया है। तो इस वीक में यहाँ पे मार्केट किस तरीके से ट्रेड कर सकता है, सिंपल है फ्रेंड्स। यहाँ पे हमने जैसे कि देखा फर्स्ट जो सपोर्ट है मार्केट अगर इस सपोर्ट को यहाँ से रिस्पेक्ट करता है, एक्यूमुलेशन वगैरह देखने को मिलता है, तो यहाँ से हमें मार्केट के अंदर एक अप मूव देखने को मिल सकता है। कहां तक मार्केट हाई लगा सकता है, तो प्रीवियस जो मार्केट का हाई है इस लेवल के आसपास तो बहुत आसानी से हमें देखने को मिल सकता है। सेकंड कंडीशन, अगर यहां से फर्स्ट सपोर्ट को भी ब्रेक करता है, हो सकता है मैं भी फर्स्ट सपोर्ट को यहाँ पे ब्रेक डाउन करे, तो सेकंड वाला जो सपोर्ट लेवल है, सपोर्ट एरिया है, बहुत शानदार सा लेवल है, जैसे कि हमने देखा 0.5% का एंड 0.618% का काफी शानदार सा लेवल है। इस लेवल को मार्केट यहां से रिस्पेक्ट कर सकता है और यहीं से सपोर्ट लेने के बाद फिर हो सकता है मैं भी अपने ट्रेंड को कंटिन्यू करे, ठीक है। तो ये काफी शानदार से दो लेवल यहाँ पे निकल के आ जाते हैं। फर्स्ट सपोर्ट लेवल में यहाँ पे आपको दिखाना चाहूंगा 1946.000 का, ये हमारा फर्स्ट सपोर्ट है। यहाँ पे सेकंड सपोर्ट लेवल की बात करते हैं 1941.256 एंड 1930.21 का यहाँ से हमें सेकंड सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है, जो कि काफी शानदार लेवल है। प्रीवियस टाइम मार्केट ने काफी अच्छे से होल्ड किया है, 0.5% का एंड 0.618% का लेवल भी है, ठीक है। तो इस तरीके का यहाँ पे हमें एक सिनेरियो देखने को मिल रहा है। आप भी इस तरीके से इस वीक में एक सिंपल टेक्निकल एनालाइज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको एनालाइज पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको एनालाइज पसंद आया, इस वीडियो से आपको थोड़ा भी हेल्प मिला, तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर नए हो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को हिट करना ना भूलें ताकि ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे मिलती रहे। दोस्तों यहाँ पे जो हमने एनालाइज किया है, इसी तरीके से जो भी हमारा डेली बेसिस का एनालिसिस होता है, जो भी हम डेली एनालाइज करते हैं, उस इमेज को टेलीग्राम चैनल पर भी शेयर कर देते हैं ताकि आप उस इमेज को देखकर परफेक्ट इसी तरीके से एनालाइज कर पाएं। आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जो कि एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर एक और नई एनालिसिस वीडियो में। तब तक के लिए take care and good bye.